मॉर्निंग स्टूडेंट, आज के ऑनलाइन क्लास में हम लोग मानव स्वास्थ्य तथा रोग पढ़ेंगे, ह्यूमन हेल्थ के बारे में और उससे होने वाले disease के बारे में। तो सबसे पहले बीमारी क्या होती है, रोग कैसे संचरित होता है, उसको समझेंगे हम लोग। तो एक स्वस्थ व्यक्ति या रोगग्रस्त व्यक्ति किसे कहेंगे? तो बीमारी या रोग क्या है? तो बीमारी या रोग वह दशा है जिसमें जीव सकारात्मक और संरचनात्मक और क्रियात्मक रूप से विकृत और अनियमित हो जाता है। सीधी सी बात है, बीमारी या रोग वह दशा है जिसमें जीव संरचनात्मक और क्रियात्मक, कार्यात्मक रूप से विकृत और अनियमित हो जाता है। देखते हैं ना, जब किसी भी व्यक्ति को कोई रोग या बीमारी होती है तो उसके हाथ पैर दुबले हो जाते हैं या वो किसी कार्य करने में सक्षम नहीं हो पाते हैं रोगग्रस्त होने से। तो उसी चीज़ को यहाँ बोला गया है कि बीमारी या रोग वह दशा है जिसमें जीव का संरचनात्मक और कार्यात्मक विकृत या अनियमित हो जाता है, जिसको हम क्या बोलेंगे, बीमारी या रोग बोलेंगे। बीमारी या रोग होने का कारण क्या क्या हो सकता है? तो उसके बहुत से कारण हैं, जैसे पौष्टिक तत्व, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है, प्रोटीन है, इसकी कमी होने से रोग हो जाती है। <clears throat> कुछ भौतिक कारण है, भौतिक कारण जैसे ताप, दाब, आर्द्रता, देखते हो ना, मौसम चेंज होने से भी कई प्रकार की रोग उत्पन्न होती है। रासायनिक कारक है, जैसे शरीर में यूरिक, यूरिक अम्ल या कई प्रकार की रासायनिक चीज़ें होती है जिसके कम ज़्यादा होने से भी हमें रोग उत्पन्न होती है। यांत्रिक कारण, यांत्रिक कारण में जैसे चोट लगना, कहीं पे गिर जाना या दुर्घटना होना, ये सभी यांत्रिक कारण के अंतर्गत आती है। पदार्थों की अधिकता, जब होता है ना कभी कभी हार्मोन्स की मात्रा शरीर में अधिक हो जाती है या कम होती है, तो उसके कारण भी क्या होता है, कई प्रकार की बीमारी उत्पन्न होती है। जैसे थायराइड है, मधुमेह है, ये सभी क्या है, ये हार्मोनल disease है। जैविक और जैविक या जैविक कारक या रोगाणु, पैथोजन किसे कहते हैं? तो पैथोजन किसे कहते हैं? प्रकृति में पाए जाने वाले कुछ जीव जो हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं तब कई प्रकार के रोग पैदा कर देते हैं। रोग पैदा करने वाले जीव को क्या बोलते हैं? पैथोजन या रोगाणु बोला जाता है। जैसे विषाणु हैं, जीवाणु हैं, कई प्रकार की कवक है, ये सभी क्या है, रोग पैदा करने वाले जीव है जो हमारे शरीर के अंदर में प्रवेश करती है और हमें रोगग्रस्त बना देते हैं। तो इसको जो रोग उत्पन्न करने वाले जीव है उसको हम क्या बोलेंगे, रोगाणु या पैथोजन। ठीक है, अब ये जो रोगाणु हैं ये कि कैसे कैसे संचरित होता है? तो ये दो इस जो डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से या किसी को छूने से, संपर्क करने से होता है, उसको हम संक्रामक बीमारी कहते हैं। उसको कम्युनिकेबल disease या इन्फेक्शन disease बोलते हैं ना। इन्फेक्शन हो गया है या कम्युनिकेबल जिसके संपर्क में आने से हमको कोई रोग हो जाता है, वही क्या कहलाती है? संक्रामक बीमारी कहलाती है। रोगाणु या पैथोजन, तो रोगाणु क्या है वही पहले जो बता चुकी हूँ। रोगाणु जो है रोग उत्पन्न करने वाले जीव होते हैं, जिसको हम रोगाणु या पैथोजन कहते हैं। इसका जो आविष्कार है रॉबर्ट कोच ने सन 1876 में किया। उन्होंने देखा कि एक जो भेड़ है वो उसकी डेथ हो चुकी है, तो उसके डेथ होने के कारण को जानने के लिए उन्होंने परीक्षण किए। परीक्षण करने से उन्होंने यह पाया कि बैसिलस एंथ्रेसिस नामक एक जीवाणु होती है जिसके कारण से उस भेड़ की मृत्यु हुई है। तो उन्होंने क्या किया, उस जीवाणु को संवर्धन किया। संवर्धन मतलब आप लोग समझते हैं कल्चर करना, खेती करना या उसकी संख्या को और बढ़ाना, ग्रोथ करना, ग्रो करना। तो वो कल्चर संवर्धन माध्यम में क्या किया, उस जीवाणु को, उस जीव को लेके उन्होंने उसको संवर्धित कर दिया और संवर्धन करने के बाद उसी जीवाणु जीवाणु बैक्टीरिया को दूसरे भेड़ के, के शरीर में प्रवेश कराया। तब उन्होंने क्या देखा, उस भेड़ के शरीर में जब उन्होंने प्रवेश कराए तो उस भेड़ भी उस रोग से ग्रसित हो जाए, हो गए। तो ये, इससे यह उन्होंने सिद्ध किया कि ये ऐसी एक बैक्टीरियल disease है जो एक से दूसरे के शरीर में प्रवेश करने से रोग उत्पन्न कर देती है और यही दूसरा जीव भी अगले जीव के शरीर में अगर प्रवेश करा दिया जाए उस बैक्टीरिया को तो दूसरे जीव को भी वो क्या करेगा, इफेक्ट करेगा और उसकी डेथ हो जाएगी। तो उन्होंने क्या क्या निष्कर्ष निकाले, रोग ग्रसित जंतु के शरीर से रोगाणु उपस्थित रहते हैं, रोग के रोगाणु को पृथक करके उसको संवर्धन किया जा सकता है, मतलब उस रोगाणु को और बढ़ाया जा सकता है। उस रोगाणु को स्वस्थ जंतु के शरीर में प्रवेश कराया जाता है तो वह भी क्या हो जाता है, रोगी हो जाता है। दूसरे रोगी जंतु से भी पहले जैसे रोगाणु प्राप्त की जा सकती है। अब जिसमें हम उस रो, रोगाणु को, उस बैक्टीरिया को डाले हैं, उससे भी उसी बैक्टीरिया को प्राप्त कर सकते हैं। फिर तीसरे में, तीसरे जीव में डाल, डालेंगे तो उसमें भी क्या होगा, वो रोगग्रसित हो जाएगा ना। तो उसी चीज को यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे बीमारी के प्रकार पूछ बताया गया है। तो बीमारी दो प्रकार की होती है, एक होता है जन्मजात और दूसरी होती है उपार्जित। तो जन्मजात स्पष्ट है यहीं से जन्मजात मतलब जो जन्म से ही रोग उत्पन्न होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? जन्मजात बोलते हैं। इसमें अनुवांशिक रोग आता है, जैसे हंसियाकार रक्त अल्पता मतलब सिकल सेल एनीमिया, सिकलिंग रोग को कहा जाता है। हीमोफीलिया, मधुमेह और फेनिल कीटो यूरिया, ये सभी क्या है? अनुवांशिक रोग है जो जन्मजात होती है। सेकंड दी है उपार्जित। उपार्जित मतलब जो जन्म के बाद कभी भी जीवन के किसी भी अवस्था में आपको वो रोग ग्रसित हो जाते हैं, उसको उपार्जित रोग कहते हैं। ये दो प्रकार की होती है, एक संक्रामक और दूसरा असंक्रामक। संक्रामक रोग मतलब समझते हैं जो संपर्क में आने से होता है उसको संक्रामक रोग कहा जाता है। इसके अंतर्गत प्रोटोजोआ रोग है, हेल, हेलमिंथ रोग है। हेलमिंथ मतलब कृमि से होने वाले रोग, जीवाणु जनित रोग, विषाणु जनित रोग, कवक जनित रोग, ये सभी किसमें आएगा? संक्रामक रोग में। फिर असंक्रामक रोग में, असंक्रामक मतलब ये जो कांटेक्ट में आने से या संपर्क में या साथ बैठने से, साथ खाना खाने से नहीं फैलता है, उसको हम असंक्रामक बोलेंगे। जैसे लोपनी रोग। लोपनी रोग मतलब क्या होता है? ये हृदय संबंधी रोग होता है जिसको लोपनी रोग कहते हैं। अल्पता रोग। अल्पता रोग में जैसे कि रिकेट्स है, अल्पता या हीन जनता उसे, हीन जनीयता उसे कहते हैं, जिसमें किसी भी विटामिन की कमी के कारण शरीर बेडौल हो जाती है और दिखने में वो अलग ही स्वस्थ बच्चे की अपेक्षा या स्वस्थ व्यक्ति की अपेक्षा वो अच्छा नहीं दिखते हैं, उसको हम बोलते हैं हीनजन्यता। जैसे रिकेट्स है, मरामस है, ये सब विटामिन बी डी की कमी से होती है और इसमें शरीर की जो साइज संरचनात्मक और क्रियात्मक जो क्रियाएं होती है वो ठीक नहीं रहता है, इसको अल्पता रोग या हीनजन्यता रोग कहेंगे। एलर्जी। एलर्जी एक ऐसी रोग है जो बाह्य पदार्थ के प्रति अति संवेदनशील होता है। होता है ना कभी कभी कोई चीजें हमको सूट नहीं होता है और उसका प्रभाव हमारे शरीर में दिखता है। कैंसर, आप सभी कैंसर को जानते हैं। कैंसर क्या होती? अनियमित टिश्यू ग्रोथ होती है ना, जब टिश्यू बहुत ज्यादा ग्रोथ कर लेता है और वहां पे ट्यूमर बना देता है, उसको कैंसर कहते हैं। अनुवांशिक रोग, अनुवांशिक रोग जैसे सिकल सेल एनीमिया, हीमोफीलिया, ये सभी क्या है? अनुवांशिक रोग है जो जीन के क्रम में बदलाव के कारण होता है। सामाजिक बुराई क्या होती है? जैसे कोई नशा से ग्रसित हो गया और उसको समाज के लोगों के द्वारा हीन भावना से देखा जाना ही क्या है, ये सामाजिक दुर्व्यसनी रोग कहलाता है। फिर है यांत्रिक रोग। यांत्रिक रोग के अंतर्गत अस्थि भंजन या अस्थि संधि आता है। तो ये सभी रोग के प्रकार है जो दो प्रकार, इसी का डील यहाँ पे और एक बार किया गया है।